सावन में शनिवार के दिन चुपचाप यहाँ बाँध दें काला धागा, इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसा असरकारक उपाय बताने वाले हैं जिससे आपका जीवन सकारात्मक तरीके से पूरा बदल जाएगा। आपको हर कार्य में सफलता मिलने लगेगी, इतनी खुशियाँ आएंगी आपके जीवन में जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। मुख्यतः नकारात्मकता जो आपके हर काम में बाधा लाती है, घर में अशुभता लाती है, वो इससे खत्म हो जाएगी। यही नकारात्मकता आपके जीवन में रोड़ा बनकर खड़ी हुई है। आप चाहे कितने ही मेहनत, परिश्रम, मशक्क़त कर लो, अपेक्षा अनुसार आपको उसका फल नहीं मिलता। घर में अशुभता लाती है तो वो इससे खत्म हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों, इसमें सावन का महीना चल रहा है और सावन का महीना भगवान भोलेनाथ का महीना होता है और भोलेनाथ के भक्त शनिदेव हैं। भगवान भोलेनाथ के शिष्य शनिदेव हैं और शनि शनिदेव का जो दिन होता है, जो बार होता है, वो शनिवार का होता है। इसलिए सावन का ये जो महीना अभी चल रहा है, आपको सावन के महीने में शनिवार के दिन चुपचाप यहाँ काला धागा बांध देना है। फिर देखिए इतना पैसा आएगा, संभाल नहीं पाओगे। दोस्तों, आपके जीवन में ये जो नकारात्मकता है, ये आपके काम में रोड़ा बनकर खड़ी हुई है। आप चाहे कितने ही मेहनत और मशक्क़त कर लो, अपेक्षा अनुसार आपको उसका फल नहीं मिलता। परिणाम धन की कमी हो जाती है, आर्थिक समस्याएं सताने लगती है, चिंताएं बढ़ती है, चिंताएं साथ में क्लेश लेकर आती है और फिर परिवार में अशांति छा जाती है। पति पत्नी के बीच का जो संवाद होता है, प्रेम होता है, वो गायब हो जाता है। लड़ाई झगड़े उसकी जगह ले लेते हैं। ये नकारात्मकता आने के कई कारण मुख्यतः हो सकते हैं। ग्रह जनित दोषों से लेकर घर में गलत जगह रखी गई गलत चीज़ें और वास्तु दोष भी इसके कारण हो सकते हैं। सबसे बड़ा कारण तो होता है कि किसी दूसरे की नज़र लग जाना, ईर्ष्या और जलन की वजह से ऐसा होता है। हमारे ऊपर आंख गड़ाई जाती है, नज़र टोटके किए जाते हैं। ऐसी नकारात्मकता हमें अपने जीवन में कभी भी आगे बढ़ने नहीं देती, हमेशा दुख और निराशा देती है। बड़ी मेहनत और लगन के साथ हम कार्य करते जाते हैं, फिर भी पर्याप्त सफलता हमसे कोसों दूर चली जाती है। लेकिन आज का ये उपाय एक ऐसा प्रभावशाली उपाय जो आपके ऊपर कोई भी नकारात्मक शक्ति हो या हावी होने वाली हो, ग्रह जनित दोष को दूर करेगा, उनमें से शुभता लाएगा, जिससे आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, भाग्य का लेखा जोखा प्रत्यक्ष में बदल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, सावन का महीना अभी चल रहा है और सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना कहा जाता है, क्योंकि ये महीना भगवान भोलेनाथ को समर्पित होता है। सावन के महीने में अगर शनिवार के दिन आप चुपचाप यहाँ बांध देते हैं काला धागा, तो इतना पैसा आएगा, इतनी कामयाबी और तरक्की मिलेगी जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी।
दोस्तों, सावन के महीने में शनिदेव बेहद प्रसन्न रहते हैं, क्योंकि सावन का महीना भगवान भोलेनाथ का है और शनिदेव के गुरु भगवान भोलेनाथ हैं। तो सावन के महीने में शनिदेव अपने गुरु की भक्ति भी करते हैं और जो कोई भी व्यक्ति ये उपाय करता है काले धागे का, उसके ऊपर शनिदेव और साथ ही साथ महादेव भी प्रसन्न हो जाते हैं। ये उपाय करने के लिए आपको चाहिए एक रेशमी और सूती काला धागा। जी हाँ दोस्तों, बड़े ध्यान से सुनिएगा, रेशमी और सूती काला धागा थोड़ा सा हटके उपाय है, क्योंकि सावन के महीने का ये उपाय है। दोस्तों, सावन के महीने में शनिवार के दिन ही आपको ये उपाय करना है। काला धागा बांधने की प्रथा आज की नहीं है दोस्तों, कई सालों से हम हाथ पैर गले और बाजू बंद में बांधे जा रहे हैं। लेकिन अगर इसे सावन में शनिवार के दिन अगर इसे बांधा जाए तो सोने पे सुहागा, कई मुसीबतों से ये बचाकर हमें रखता है, अमीर तक बनने में काम आता है। ये हमारे शरीर को स्वच्छ भी रखता है, साथ ही साथ इसके कई भी नकारात्मक ऊर्जाएं जो आपको प्रभावित करती है वो आपसे दूर रहती है। साथ ही ये काला धागा नकारात्मकता को अवशोषित कर लेता है, काला रंग बुराइयों को अवशोषित कर लेता है, उन्हें सोख लेता है। और इसी कारण अक्सर आपने देखा होगा कि घर के बड़े बुजुर्ग भी जब आपके घर में छोटा सा बच्चा होता है तो उसे किसी की नज़र न लगे, काला टीका लगाते हैं, काला धागा बांधते हैं। तो अगर आपके घर में बच्चा पैदा हुआ है अभी सावन के महीने में, तो सावन के महीने में शनिवार के दिन जरूर आप काला धागा जरूर पहनाएं, इससे भगवान भोलेनाथ और शनिदेव की कृपा बरसेगी। साथ ही साथ ये काला रंग सदैव बुरी शक्ति को यानी कि बुरी शक्तियों से रक्षा करता है। तो काला धागा लेकर आपको नज़दीक के किसी शनि मंदिर पे सावन के महीने में जाएं। जी हाँ दोस्तों, आपको हम काले धागे के कई उपाय बताएंगे। देखिए, शनिवार के दिन चूंकि अभी सावन का महीना चल रहा है तो आप काला धागा लेकर जाएं शनि मंदिर पे और सरसों का तेल लगा करके आप लेकर आएं और अपने मुख्य दरवाजे पर बांधें। हर कृपा बरसेगी, शनिदेव की कृपा बरसेगी। और साथ ही एक उपाय और करें, सावन का महीना चल रहा है तो आप शिव जी के मंदिर आप शनिवार के दिन काला धागा लेकर जाएं और शिवलिंग के पास आप रख दें और अपनी मनोकामना बोलते हुए इस काले रंग के धागे को लेकर के आप आएं और उसमें रुद्राक्ष की माला यानी कि डाल करके, रुद्राक्ष की कोई भी एक गुड़िया डाल करके इसे अगर आप पहन लें तो विशेष रूप से लाभ होगा। या फिर आप अपने कलाई पे बाजू बंद पे बांध लें तो भोलेनाथ के साथ साथ शनिदेव की कृपा बरसेगी। क्योंकि दोस्तों रुद्राक्ष भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद और काला धागा शनिदेव का आशीर्वाद, तो दोनों का आशीर्वाद आपको मिलेगा। दोस्तों एक उपाय और करें, आप किसी भी शनिवार के यानी कि शनिवार के दिन आप जाएं और शनिवार के दिन आप काला धागा लेकर जाएं और शनि जी के जो तेल चढ़ाए जाते हैं सरसों का तेल, आपको उस इस काले धागे पे लगाना है और सात गांठ लगानी है। प्रत्येक गांठ लगाते समय आपको एक अपने निराकरण के लिए विनती आपको करनी है, यानी कि आपको प्रार्थना करनी है। फिर इस काले धागे को आप ले आकर यानी कि सीधे अपने पूजा स्थान पर रख दें और फिर आप भगवान भोलेनाथ और शनिदेव से यानी कि कृपा बरसाने के लिए प्रार्थना करें। फिर आप इसे जिस व्यक्ति, जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है या फिर किसी प्रकार की समस्या है, उस व्यक्ति के आप बाजू में या फिर गले में बांध दें यह काला धागा तो आप देखेंगे कि उसके स्वास्थ्य में लाभ होगा। दोस्तों, काला धागा नकारात्मक ऊर्जाओं को नष्ट करके सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार करता है। इसलिए सावन के महीने में शनिवार के दिन काला धागा आप जहां पर शिव जी की मंदिर है, आप ले जाकर ले जाकर जाइए और भगवान शिव जी के शिवलिंग के पास रखिए और आप एक दीपक जलाइए। उस दीपक से तीन बार इस उल्टे बारिए इस काले धागे को और फिर शनि मंदिर अगर कहीं नज़दीक है तो वहाँ पर जाइए और इसको सरसों का तेल इसमें लगा करके आप इसको ले आकर अपने बाजू बंद पर या फिर अपने शरीर कलाई में गले में बांध लें तो आपको लाभ मिलेगा, हर कार्य में तरक्की मिलेगी। या फिर आप चाहें तो अपने पैरों में भी बांध सकते हैं, दाहिने पैर में बांधें तो विशेष लाभ होता है, या फिर आप चाहें तो कलाई पर बांधें, गले पे बांधें तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों, ये काला धागा चुपचाप आप एक और उपाय करें। आपको किसी को बोलना नहीं है, किसी को रोकना नहीं है, किसी को टोकना नहीं है। काला धागा लेकर शनिवार के दिन शनि मंदिर पर जाएं और शनि महाराज के शरीर में जो काला यानी जो सरसों का तेल रहता है वो ले यानी इसमें थोड़ा सा लगा लें और फिर ले आकर अपने मुख्य दरवाजे पर बांध दें। मुख्य दरवाजे पर बांधते हैं तो निगेटिविटी आपके घर से दूर होगी, नकारात्मक ऊर्जा कभी भी प्रवेश नहीं करेगी, सदैव सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से आपको काले धागे का ये उपाय जरूर करना है। सावन का महीना चल रहा है, पवित्र महीना, शनिवार के दिन आपको करना है तो भगवान भोलेनाथ और भगवान शनिदेव की कृपा बरसेगी। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखेगा हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय शनिदेव। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।